बिना पैरों के बनाया रेस में World Record, जानिए इस इंसान के जज्बे की कहानी। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके वीर नर के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते हैं पांव उखड़, मानो जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है। वाह, ऐसे इंसान के जज्बे के लिए तो एक दमदार सलाम और लाइक तो बनता ही है। और दोस्तों, साथ ही भरपूर शेयर करें ताकि हर किसी का हौसला बुलंद रहे। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंसानी हौसले और जज्बे के बारे में। इसके राह में आए बड़े से बड़े पर्वत भी टिकते नहीं हैं। वही इंसानी हौसला जो नदियों को भी मजबूर कर देता है अपना रास्ता मोड़ने के लिए, वही इंसानी हौसला जिसने ना केवल आसमान में जाकर अपना परचम फहराया, बल्कि समुंदर के सतहों में भी जाकर अविश्वसनीय खोज किए हैं। जी हां दोस्तों, यहां हम आपको ऐसे ही इंसानी हौसले और जज्बे से भरपूर एक इंसान से मिलवाएंगे। तो दोस्तों, मिलिए अमेरिका के रहने वाले 23 साल के zion clark से। दोस्तों, zion ने 15 जनवरी 2021 को अमेरिका के ओहायो मैसिलोन में अपने हाई स्कूल जिम के हाथों पर सबसे तेज 20 मीटर चलने का प्रयास किया और जिसमें उन्होंने अपने दोनों हाथों के सहारे 20 मीटर की लंबी रेस 4.78 सेकंड में पूरी कर ली और अपने हौसले का लोहा मनवाया और अपना नाम guinness book of world record में भी शामिल करवा लिया। दोस्तों, zion का कहना है कि इस प्रकार के साहसिक कार्य को करने के लिए जबरदस्त मोटिवेशन और स्ट्रॉन्ग फैमिली सपोर्ट की बेहद जरूरत होती है। उनके इसी सपने को पूरा करने के लिए उनके track coach Holder Butch Reynolds ने, जो कि खुद भी एक ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं और Guinness World Records होल्डर हैं, उन्हें इस कोशिश के लिए मानसिक रूप से तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। साथ ही करीबी दोस्त और परिवार ने भी उन्हें खूब रास्ते में समर्थन किया। क्लार्क एक एथलीट होने के साथ-साथ एक मोटिवेशनल स्पीकर और ऑथर भी हैं। तो भाइयों, क्लार्क के इस दमदार जज्बे के लिए एक लाइक तो बनता ही है और ऐसे ही वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।